नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बच्चों को भी लग सकेगी कोवैक्सीन। बड़ों के साथ अब बच्चों को भी कोवैक्सीन की डोज लग सकेगी। बता दें, drugs control general of India ने इसकी मंजूरी दे दी है। अब गाइडलाइन का इंतजार किया जा रहा है। गाइडलाइन आते ही बच्चों को कोवैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी। बता दें, रांची में भी लंबे समय से बच्चों के वैक्सीन का इंतजार किया जा रहा है। डॉक्टरों का कहना है कि पेरेंट्स बच्चों को लेकर किसी तरह की आशंका न रखें, गाइडलाइन आते ही बच्चों को टीका लगवाए। बता दें, civil surgeon doctor Vinod Kumar का कहना है कि कोवैक्सीन की जो ट्रायल स्टडी रिपोर्ट है उसमें भी बताया गया था कि यह वैक्सीन बच्चों के लिए पूरी तरह सुरक्षित होगी। जेएसएलपीएस में उन्नीस सौ रिक्तियाँ, चार सौ चौबीस पदों के लिए मांगे आवेदन। ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत जेएसएलपीएस में करीब उन्नीस सौ रिक्त पदों पर संविदा आधार पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। फिलहाल चार सौ चौबीस पदों के लिए चौबीस अक्टूबर तक आवेदन मांगा गया है। बता दें, इसके तहत consulate operating officer, programme manager, जिला प्रबंधक, coordinator, block coordinator, programme officer, communication officer जैसे पदों पर भर्ती होगी। भर्ती प्रक्रिया दिसंबर तक पूरी कर ली जाएगी। झारखंड में दो सौ तैंतीस सड़कें व इकहत्तर पुल निर्माण को केंद्र सरकार ने दी मंजूरी। झारखंड सरकार के प्रस्ताव पर केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने सहमति प्रदान कर दी है। इसके तहत अब झारखंड के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत दो सौ तैंतीस सड़कों के निर्माण किया जाएगा। बता दें, इस योजना को केंद्र सरकार की स्वीकृति मिलने के साथ ही राज्य में इकहत्तर पुल निर्माण को भी मंजूरी दी गई है। बता दें कि राज्य में सत्रह सौ चौवन किलोमीटर सड़क बनेगी। इसके तहत सड़क और पुल निर्माण पर करीब तेरह सौ छियानवे करोड़ रुपए खर्च होंगे। अमित खरे बने प्रधानमंत्री मोदी के सलाहकार। भारतीय प्रशासनिक सेवा के पूर्व अधिकारी अमित खरे को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है। बता दें, वे पूर्व नौकरशाह खरे पिछले महीने ही उच्च शिक्षा सचिव के पद से सेवानिवृत्त हुए हैं। कार्मिक मंत्रालय की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि उन्हें दो साल के लिए इस पद पर नियुक्त किया गया है। iti पास अभ्यर्थियों के लिए टाटा ग्रोथ शॉप में मौका। टाटा स्टील की अनुषांगिक इकाई टाटा ग्रोथ शॉप में iti पास अभ्यर्थियों के लिए अवसर है। इसको लेकर कंपनी की ओर से सर्कुलर जारी किया गया है। झारखंड लोकेशन के लिए यह बहाली है। बता दें, झारखंड डोमिसाइल की पात्रता वाले अभ्यर्थी चौदह अक्टूबर तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थियों के लिए iti पास होना अनिवार्य है। नैक सर्टिफिकेट को मान्यता नहीं है। बता दें, iti में सामान्य वर्ग के लिए सत्तर फीसदी अंक और एस सी एस टी के लिए साठ फीसदी अंक लाना अनिवार्य है।
शिल्प बाजार में उमड़ती थी हजारों की भीड़। पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा शहर इन दिनों झारखंड सरकार और जिला प्रशासन की दोहरी नीति लोगों को नहीं पच रही है। बता दें, कोरोना संक्रमण के कारण जहां राज्य सरकार ने दुर्गा पूजा को लेकर गाइडलाइन जारी किए हैं, वहीं चाईबासा के शिल्प बाजार में पिछले महीने हर दिन हजारों की भीड़ उमड़ती थी और शाम को मेले भी लगते थे। इस बात को लेकर क्षेत्र के लोगों में काफ़ी गुस्सा है और सरकार के सवाल भी कर रहे हैं कि दुर्गा पूजा में ऐसी छूट क्यों नहीं। बता दें, दुर्गा पूजा को लेकर जश्न के माहौल में सराबोर हो चुका है। शहर में दुर्गोत्सव को लेकर सभी पंडालों के पट खोले जा चुके हैं। ऐसे में मां के दर्शन को श्रद्धालु बेकरार हैं। एक्सीलेंट 200 विशेष कोचिंग में प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करेंगे छात्र। झारखंड के कोडरमा जिले में विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी को लेकर एक्सीलेंट 200 नाम से विशेष कोचिंग शुरू की जा रही है। इसे लेकर तैयारी जोरों पर है। बता दें, एक्सीलेंट 200 के तहत छात्रों का चयन करने के लिए 18 अक्टूबर को परीक्षा आयोजित की जा रही है। चयनित छात्रों को विशेष कोचिंग का लाभ मिलेगा। कोडरमा जिला प्रशासन द्वारा एक कवायद की जा रही है। कोडरमा में एक्सीलेंट 200 नाम से विशेष कोचिंग को लेकर आगामी 18 अक्टूबर को दो केंद्रों सी एच प्लस टू उच्च विद्यालय व C D girls high school Jhumri Telaiya में परीक्षा होगी। छात्रवृत्ति घोटाला। झारखंड में छात्रवृत्ति घोटाला का जांच कर रहा भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को 10 महीने के बाद भी अधिकतर जिलों ने अपनी रिपोर्ट नहीं दी है। नतीजा यह हुआ कि जिस रिपोर्ट को 15 दिनों के भीतर राज्य सरकार को सौंपने का निर्देश था, उसकी जांच 10 महीने के बाद भी आगे नहीं बढ़ सकी। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश पर गत वर्ष 15 दिसंबर को एसीबी ने छात्रवृत्ति घोटाला में प्रारंभिक जांच दर्ज की थी। झारखंड में टीकाकरण काफ़ी पीछे। झारखंड में हाल के दिनों में टीकाकरण की रफ्तार में कमी आई है। पूर्व में वैक्सीन उपलब्ध रहने पर डेढ़ लाख से अधिक लोगों का टीकाकरण होता था, लेकिन अब रोजाना एक लाख से कम टीकाकरण हो पा रहा है। बता दें, इस रफ्तार से राज्य में दिसंबर माह तक पहली डोज के टीकाकरण का भी लक्ष्य पूरा नहीं होगा। पहली डोज का ही लक्ष्य पूरा होने में लगभग साढ़े तीन माह और लगेंगे। इसकी वजह राज्य में पूर्व की तरह कोरोना टीकाकरण को लेकर विशेष अभियान नहीं चलाया जाना है। झारखंड में एक बार फिर कोरोना के मरीज बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में 16 नए केस मिले हैं, जो रांची से 11, पूर्वी सिंहभूम से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक, खूंटी से एक, जामताड़ा से एक, पाकुड़ से एक मरीज मिले हैं। झारखंड में इस समय कुल एक्टिव केस की संख्या 120 है। वहीं भारत में 16,020 नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख आठ सौ बहत्तर है।
बीजेपी 100 करोड़ लोगों को टीका लगने पर मनाएगी जश्न। भाजपा देश भर में 100 करोड़ लोगों के टीकाकरण का जश्न मनाएगी। मंगलवार को भाजपा प्रदेश मुख्यालय में पदाधिकारियों और जिला अध्यक्षों की बैठक में यह निर्णय लिया गया। बता दें, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने देश में विश्व के सबसे सस्ते और स्वदेशी टीकाकरण अभियान के आंकड़े साझा करते हुए बताया कि अब तक देश में पंचानवे पॉइंट नब्बे करोड़ लोगों का टीकाकरण हो चुका है। अड़सठ पॉइंट छः पाँच करोड़ से अधिक लोग कम से कम एक डोज ले चुके हैं, जबकि सत्ताईस पॉइंट दो तीन करोड़ से अधिक लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज लग चुकी है। बीजेपी ने कांग्रेस को बताया नौटंकी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने उत्तर प्रदेश के मुद्दे पर कांग्रेस द्वारा किए जा रहे धरना प्रदर्शन को नौटंकी बताया है। मंगलवार को प्रदेश कार्यालय में उन्होंने कहा कि कांग्रेस देश और राज्य में अराजकता फैलाना चाहती है। उन्होंने कहा कि कांग्रेसी नेता राजस्थान जाकर भी देखे, वहां कांग्रेस सरकार में किसानों के ऊपर डंडे बरसाए जा रहे हैं। हनुमानगढ़ में दलित युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। प्रियंका राहुल इस पर चुप्पी क्यों साधे हैं? उन्होंने कहा कि झारखंड के मंत्री उत्तर प्रदेश के नाम पर ड्रामेबाजी करने के बजाय विभाग का काम निपटाकर जनता को राहत दे। जेसीईआरटी की किताबें बाजार में बिक्री के लिए होगी उपलब्ध। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की पाठ्य पुस्तकें बाजार में भी बिक्री के लिए उपलब्ध होंगी। बता दें, परिषद ने पुस्तकों के प्रकाशन को लेकर प्रकाशकों के चयन के लिए टेंडर प्रक्रिया शुरू कर दी है। परिषद ने शैक्षणिक सत्र 2022-23 में कक्षा एक से आठ के सभी बच्चों तथा कक्षा नौ एवं दस की छात्राओं को निःशुल्क पाठ्यपुस्तकें उपलब्ध कराने को लेकर भी प्रकाशकों के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इससे बच्चों को समय पर पुस्तकें मिल सकेंगी। झारखंड सरकार के कर्मियों को दुर्गा पूजा बाद मिलेगी अच्छी खबर। झारखंड में सरकारी कर्मियों के लिए दुर्गा पूजा के बाद अच्छी खबर सामने आ सकती है। पिछले लगभग एक बरस से प्रोन्नति के लाभ से वंचित रह रहे सरकारी कर्मियों को प्रोन्नति देने के लिए फार्मूला को तैयार कर लिया गया है। बता दें, विधानसभा समिति की अनुशंसा पर पिछले वर्ष अक्टूबर महीने से ही कर्मियों को प्रोन्नति का लाभ नहीं मिल पा रहा है। विधानसभा समिति ने बाद में अपनी अनुशंसा वापस लेते हुए प्रोन्नति पर लगी रोक हटाने का आग्रह करते हुए मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा, लेकिन कोर्ट में मामला पहुंचने के कारण इस पर निर्णय होने में देरी लगी। निजी कंपनी व संविदा पर काम करने वाली महिलाएं भी मातृत्व अवकाश की हकदार। निजी कंपनी में कार्यरत संविदा सहित किसी भी प्रकार से नियुक्त महिलाओं को मातृत्व अवकाश का लाभ मिलेगा। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि मातृत्व अवकाश लाभ अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के सेक्शन दो के अनुसार मातृत्व अवकाश सभी प्रकार के संस्थानों पर लागू होगा, चाहे वह सरकारी हो या फिर गैर सरकारी। अदालत ने दोनों पक्षों की बहस पूरी होने के बाद उनतीस सितंबर को अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था।
16 अक्टूबर को पेंशन अदालत। रांची जिला शिक्षा कार्यालय की ओर से 16 अक्टूबर को जिला स्कूल परिसर में पेंशन अदालत लगाया जा रहा है। बता दें, रांची जिले के शिक्षकों के पेंशन और इससे संबंधित मामलों का निपटारा किया जाएगा। जिला शिक्षा अधीक्षक कमला सिंह ने इस संबंध में सभी क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी, अवर विद्यालय निरीक्षक, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी और निकासी एवं व्ययन पदाधिकारी को पत्र लिखा है। इग्नू में नामांकन अब 25 तक। इग्नू में जुलाई 2021 शैक्षणिक सत्र के लिए स्नातक डिग्री, बैचलर्स, ऑनर्स और स्नातकोत्तर के सभी कार्यक्रमों में ऑनलाइन नामांकन की अंतिम तिथि 11 अक्टूबर से बढ़ाकर 25 अक्टूबर तक कर दी गई है। नामांकन संबंधित विस्तृत जानकारी विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट www.ignou.ac.in पर उपलब्ध है। पारा शिक्षक अस्थायीकरण। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पारा शिक्षकों को आश्वस्त किया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के झारखंड लौटते ही उनके अस्थायीकरण व वेतनमान से संबंधित नियमावली पर निर्णय ले लिया जाएगा। उन्होंने सोमवार को एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल को यह आश्वासन दिया। उनके बुलावे पर प्रतिनिधिमंडल उनसे मिलने पहुंचा था। बता दें, मंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री के राज्य से बाहर होने के कारण वे इस पर निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। रिम्स के 18 स्टूडेंट को हॉस्टल खाली करने का आदेश। रिम्स के हॉस्टल में सीनियर जूनियर मेडिकल स्टूडेंट के बीच मारपीट की घटना के बाद रिम्स प्रबंधन ने 18 मेडिकल स्टूडेंट को हॉस्टल से निष्कासित करने का आदेश जारी किया है। बता दें, इसमें डॉक्टर मृणाल और डॉक्टर अभिषेक के साथ कुल 18 स्टूडेंट व डॉक्टर्स को रिम्स कैंपस स्थित हॉस्टल से निष्कासित किया गया है। इस दौरान अन्य सुविधाएं जैसे कैंटीन व मेस की सुविधा से भी वंचित किया गया। वहीं निष्कासित अवधि में इन स्टूडेंट को अपने सहयोगियों के कमरे में भी रहने की अनुमति नहीं दी गई है। हजारीबाग जिला अंतर्गत बड़कागांव प्रखंड में एक बार फिर हाथियों ने उत्पात मचाया है, जहां किसानों को लॉकडाउन, ताउते तूफान, गुलाब तूफान और भारी बारिश ने कमर तोड़ दी है। वहीं दूसरी ओर हाथियों के द्वारा बड़कागांव प्रखंड के नापो खुर्द पंचायत के मुरली पहाड़ के आसपास के दर्जनों एकड़ में लगे धान, मिर्च, गोभी और टमाटर के फसल को रौंद डाला। बता दें, जिले के किसानों को काफ़ी नुकसान हुआ है और अब दुर्गा पूजा कैसे मनेगी इसकी चिंता सताने लगी है। धन्यवाद।